आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो एवरीवन, आज का हमारा क्वेश्चन है, कह रहे हैं यदि माता वर्णांधता की वाहक तथा पिता सामान्य है तो सन्तानों में यह रोग निम्न में से किसमें पहुंचेगा? हमारे पास चार ऑप्शन है। सबसे पहले सभी पुत्रों में, दूसरा सभी पुत्रियों में, तीसरा पचास प्रतिशत पुत्रों या पचास प्रतिशत पुत्रियों वाहक में, मतलब पुत्रियां जो होंगी वाहक होंगी, और चौथा सभी पुत्रों में तथा पुत्रियों में नहीं। देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही होगा। तो वर्णांधता जो रोग होता है इसमें जो व्यक्ति होता है, जो वर्णांध व्यक्ति होता है, इसमें हरा, ठीक है, और लाल रंग में यहाँ पर, ठीक है, हरा व लाल रंग में विभेद नहीं कर पाता है, अंतर नहीं कर पाता है। इसी को यहाँ पर इस व्यक्ति को वर्णांध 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 व्यक्ति बोलते हैं, इस रोग को वर्णांधता बोलते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन में यहाँ पर जो बोला गया उससे पहले समझ लेते हैं कि इसकी वंशागत कैसे होती है। तो एक्स संलग्न मतलब इसके जो जीन होते हैं वो एक्स गुणसूत्र पर उपस्थित होते हैं। एक्स संलग्न अप्रभावी रोग होता है ये, ठीक है, अप्रभावी होता है। तो अप्रभावी का मतलब दोनों जीनों पर इसके जीन होने चाहिए मादा में ही, ठीक है, क्योंकि दो एक्स होते हैं यहाँ पर, तो ये क्या होंगे, रोगी होंगे, मतलब जो मादा होगी यहाँ पर क्या होगी, एक्स एक्स मादा में लिंग गुणसूत्र होता है तो ये रोगी होंगी, ठीक है। और यहाँ पर एक एक्स पे होगा अगर ये, तो ये वाहक होंगे, ठीक है, क्योंकि एक गुणसूत्र सामान्य होता है, एक में उत्परिवर्तन नहीं होता है, ठीक है। और यहाँ पर नर है, इसमें एक ही एक्स होता है, तो ये नर क्या होगा, हमेशा रोगी होगा, क्योंकि इसमें सिर्फ एक ही एक्स होता है, ठीक है। कंडीशन में क्या बोला गया है, वर्णांध माता है और पिता सामान्य है, तो संतानों में क्या होगा, ठीक है, ये हम यहाँ पर इसको सॉल्व करके देखेंगे। तो वर्णांध माता है, एक एक्स एक्स हम ले लेते हैं जिसपे ये रोगी है और पिता यहाँ पर क्या है, सामान्य है, ठीक है। तो कंडीशन क्या हो सकता है, यहाँ पर जब इसके कह सकते हो जो संतत बनेंगे, ठीक है, इस एक्स का इन दोनों में गुणा कराते हैं, मतलब क्रॉस कराते हैं, तो यहाँ पर एक एक्स होगा, फिर इस एक्स का यहाँ पर वाई करते हैं तो ये यहाँ पर होगा, और ये दूसरा कंडीशन भी यहाँ पर ऐसे ही होगा, ठीक है, तो त्रिवाहक होगी और पिता यहाँ जो लड़का होगा यहाँ पर वर्णांध होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो कंडीशन जो है, ठीक है, ये वाले ये वाले क्या है, ये लड़का है एक्स वाई, ठीक है, और ये वाली जो कंडीशन है ये वर्णांध लड़की है, ठीक है। तो कौन सी अवस्था है यहाँ पर, तो दोनों में से मतलब चारों में से यहाँ पर जो पुत्र हैं वो दोनों क्या हैं, वर्णांध हैं, और जो पुत्रियां हैं, पुत्रियां में से पचास प्रतिशत क्या है, वाहक है, मतलब एक ही जीन पाया जा रहा है, ठीक है, और पचास प्रतिशत क्या है यहाँ पर वो रोगी होंगी, ठीक है। तो देखते हैं कौन सा ऑप्शन सही होगा। पहला सभी पुत्रों में यहाँ पर किसमें रोग पहुंचेगा, सभी पुत्रों में गलत हो जाएगा, ठीक है। दूसरा है सभी पुत्रियों में, ये भी गलत हो जाएगा। क्यों गलत होगा, क्योंकि पुत्री में यहाँ पर रोग सभी में नहीं है, वाहक होते हैं, और पुत्रों में यहाँ पर, ठीक है, सभी में है लेकिन पुत्रियां भी यहाँ पर है, ठीक है। चौथा है पचास प्रतिशत पुत्रों में रोग पहुंचेगा, ये देख सकते हैं दोनों पुत्रों में पचास प्रतिशत है। वह पचास प्रतिशत जो यहाँ पर पुत्रियां हैं वो वाहक होंगी, देख सकते हैं ये भी वाहक हैं और ये भी वाहक हैं, तो हमारा यही ऑप्शन राइट हो जाएगा। और सभी पुत्रों में तथा पुत्रियों में नहीं, तो ये गलत हो जाएगा। इस क्वेश्चन का राइट ऑप्शन तीसरा होगा, पहला दूसरा चौथा गलत हो जाएगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।